Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, तो आज हम लोग कक्षा दसवीं की हिंदी गद्य खंड से पाठ पाँच है, चैप्टर का नाम है नागरी लिपि, जिनके लेखक हैं गुणाकर मूले और यह एक प्रकार का ललित निबंध है। तो इसका हम लोग संपूर्ण पाठ का हल देखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देखिए हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं पाठ के साथ। क्वेश्चन नंबर वन है, देवनागरी लिपि के अक्षरों में स्थिरता कैसे आई है? तो उत्तर हो जाएगा, पहले देवनागरी लिपि के टाइप नहीं बने थे। आज से दो सदी पहले देवनागरी लिपि के टाइप बने और इसमें पुस्तकें छपने लगी। उसी समय से देवनागरी लिपि के अक्षरों में स्थिरता आई। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आ गया है आप लोगों के पास। देवनागरी लिपि में कौन-कौन सी भाषाएं लिखी जाती है? वीवीआई क्वेश्चन, इसको आप लोगों को ध्यान से देखना है, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, देवनागरी लिपि में हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां लिखी जाती है। हमारे पड़ोसी देश में नेपाल की नेपाली एवं नेवारी भाषाएं इस लिपि में लिखी जाती है। इसके अलावे मराठी तथा संस्कृत भाषा भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे, लेखक ने किन भारतीय लिपियों से देवनागरी का संबंध बताया है? तो उत्तर हो जाएगा, लेखक ने गुजराती लिपि और बांग्ला लिपि से देवनागरी का संबंध बताया है। क्वेश्चन नंबर फोर आ गया है, नंदी नागरी किसे कहते हैं? किस प्रसंग में लेखक ने उसका उल्लेख किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, दक्षिण भारत में मिलने वाले नागरी लिपि के आरंभिक लेख जिस लिपि में मिले हैं उस लिपि को नंदी नागरी कहते हैं। काकन से शिलाहार, मान्यखेट के राष्ट्रकूट, देवगिरी के यादव तथा विजयनगर के शासकों के लेख नंदी नागरी में प्राप्त हुए हैं। पहले पहल विजयनगर के राजाओं के लेखों की लिपि को ही नंदी नागरी नाम दिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया है यहाँ पे, नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहाँ प्राप्त हुए हैं, उनके विवरण दें। तो उत्तर हो जाएगा, नागरी लिपि के आरंभिक लेख दक्षिण भारत के लगभग आठवीं सदी से और उत्तर भारत में लगभग नौवीं सदी से प्राप्त होने लगे हैं। यह लिपि शिलाहार, राष्ट्रकूट, यादव तथा विजयनगर के शासकों के समय में प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया है आप लोगों के पास, ब्राह्मी और सिद्धम लिपि की तुलना में नागरी लिपि की मुख्य पहचान क्या है? तो उत्तर हो जाएगा, ब्राह्मी लिपि और सिद्धम लिपि की तुलना में नागरी लिपि की मुख्य पहचान यह है कि इन दोनों लिपियों के अक्षरों से सिरों पर छोटी आड़ी या छोटे ठोस त्रिकोण होते हैं, जबकि नागरी लिपि के अक्षरों के सिरों पर पूरी लकीरें बन जाती है और उनकी सिरों यानी कि रेखाएं अक्षरों और चौड़ाई के बराबर होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे, उत्तर भारत में किन शासकों के प्राचीन नागरी लेख प्राप्त होते हैं? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, उत्तर भारत में मेवाड़ के गुहिल, सांभर, अजमेर के चौहान, कन्नौज के गाहडवाल, काठियावाड़, गुजरात के सोलंकी, आबू के परमार, बुंदेलखंड के चंदेल तथा त्रिपुरा के कलचुरी शासकों के लेख नागरी लिपि में प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर एट आ गया है, नागरी को देवनागरी क्यों कहते हैं? लेखक इस संबंध में क्या बताता है? तो उत्तर हो जाएगा, नागरी नाम की उत्पत्ति तथा इसके अर्थ के बारे में बड़ा मतभेद है। एक मत के अनुसार गुजरात के नगर ब्राह्मणों द्वारा पहले पहल इस लिपि का व्यवहार किए जाने के कारण इस लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। दूसरे मत के अनुसार काशी देवनागरी है, ठीक है, इसलिए काशी में प्रयुक्त इस लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। ये सभी मत संकुचित विचार के हैं, अतः देवनागरी शब्द की उत्पत्ति निश्चित रूप से एक बड़े शहर से संबंधित है, ठीक है, एक बड़े शहर से संबंधित है। फिर देखिए आगे, विक्रमादित्य का व्यक्तिगत नाम देव, इसलिए गुप्तों की राजधानी पटना को देवनगर भी कहते हैं। ये ध्यान रखने वाला है कि विक्रमादित्य का व्यक्तित्व नाम देव, इसलिए गुप्तों की राजधानी पटना को देवनगर भी कहते हैं, ठीक है। फिर इसी देवनगर की भाषा होने के कारण इसका नाम देवनागरी पड़ा। लेखक भी इसी मत का समर्थन करते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन आ गया है, नागरी की उत्पत्ति के संबंध में लेखक का क्या कहना है? तो उत्तर हो जाएगा, सॉरी क्वेश्चन और है, पटना से नागरी का क्या संबंध लेखक ने बताया है। देखिए एक क्वेश्चन कहने का, लेकिन इसमें दो क्वेश्चन छिपा हुआ है। पहला तो ये है नागरी की उत्पत्ति के संबंध में लेखक का क्या कहना है, और यहाँ पे ये है पटना से नागरी का क्या संबंध लेखक ने बताया है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, अल बेरूनी के ग्रंथ के अनुसार मालवा में नागर लिपि का इस्तेमाल होता या अतः यह स्पष्ट है कि एक हज़ार ईस्वी के आसपास नागरी नाम अस्तित्व, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे नागरी होगा, ठीक है, आप लोग सही कर लीजिएगा। ईस्वी के आसपास नागरी नाम अस्तित्व में आ चुका था। लेखक के अनुसार नागरी शब्द किसी नगर या बड़े शहर से संबंधित है। पाडताडीतकम नामक नाटक, ये पाडताडीतकम क्या है? तो यह एक प्रकार का नाटक नाटक है, ठीक है। के अनुसार पटना को देवनगर कहा जाता था, जो गुप्तों की राजधानी थी। गुप्त राजा विक्रमादित्य के व्यक्तित्व नाम देव होने के कारण इस लिपि का नाम देवनागरी लिपि रखा गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन है, नागरी लिपि कब एक सार्वदेशिक लिपि थी? तो उत्तर हो जाएगा ईसा की आठवीं से ग्यारहवीं सदियों में नागरी लिपि पूरे देश में व्याप्त थी। उस समय यह एक सार्वदेशिक लिपि थी। उस अवधि में देश भर में नागरी लिपि के बहुत सारे लेख मिले हैं। अतः इस नागरी लिपि के उदय के साथ भारतीय इतिहास व संस्कृति के एक नए युग की शुरुआत होती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नागरी लिपि के साथ साथ किसका जन्म होता है? इस संबंध में लेखक क्या जानकारी देता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, नागरी लिपि के साथ साथ मराठी, बांग्ला, द्रविड़ भाषा तथा तमिल भाषा जैसी प्रादेशिक भाषाओं की लिपियों का जन्म होता है। लेखक के अनुसार आठवीं नौवीं सदी से आरंभिक हिंदी का साहित्य मिलने लगा है, सॉरी मिलने लग जाता है। हिंदी के आदि कवि हिंदी के आदि कवि सरहपद के दोहाकोश की तिब्बत से मिली हस्तलिपि ग्यारहवीं बारहवीं सदी की है। नेपाल से और भारत के जैन भंडारों से भी इस काल की द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएँ विशेषतः तमिल भाषा अधिक प्रचलित है, ठीक है।
दक्षिण भारत विकसित वाही, वाहनी लिपि का कुछ स्वतंत्र विकास हो रहा था, परंतु दक्षिण भारत में नागरी लिपि का भी खूब व्यवहार होता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है यहाँ पे, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको इसको ध्यान से देखना है, चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर भी आप लोग अपने नोटबुक पे लिख सकते हैं। गुर्जर प्रतिहार कौन थे? तो उत्तर हो जाएगा, ईसा की आठवीं सदी के पूर्वार्ध में अवंती प्रदेश में अपना शासन खड़ा करने वाले और बाद में कन्नौज पर अधिकार कर लेने वाले गुर्जर प्रतिहार राजा थे, जिनके लेखों में नागरी लिपि देखने को मिलती थी। अनेक विद्वानों के अनेक विद्वानों के मतानुसार, यानी कि उनके मत के अनुसार, उनके विचार के अनुसार गुर्जर प्रतिहार भारत में बाहर से आए थे। फिर देखिए आगे, मिहिर भोज, महेंद्र पाल इत्यादि प्रख्यात प्रतिकार शासक हुए। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन आ गया है। निबंध के आधार पर कालक्रम से नागरी लेखों से संबंधित प्रमाण प्रस्तुत करें। ये जो निबंध है उसके आधार पर कालक्रम से नागरी लेखों से संबंधित प्रमाण प्रस्तुत करना है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों के पास। नागरी लिपि के आरंभिक लेख दक्षिण भारत से प्राप्त हुए हैं। कोकण के शिलाहार, मान्यखेट के राष्ट्रकूट, देवगिरी के यादव तथा विजयनगर के शासकों के लेख नंदी नागरी लिपि में है। राजराज व राजेंद्र जैसे प्रतापी चोल राजाओं के सिक्कों पर नागरी अक्षर के लिपि अंकित हैं। फिर देखिए आगे, सुदूर दक्षिण से प्राप्त वरगुण का पलियम ताम्रपत्र नागरी लिपि में है। बारहवीं सदी के केरल के शासकों के सिक्कों पर वीर केरलस्य जैसे शब्द नागरी लिपि में अंकित है। फिर है बारहवीं सदी में श्रीलंका के पराक्रमबाहु, विजयबाहु आदि शासकों के सिक्कों पर भी नागरी लिपि के अक्षर देखने को मिलते हैं। ये question number thirteen last question है, ठीक है। ग्यारहवीं सदी के पूर्वार्ध में महमूद गजनवी के द्वारा ढलवाए गए सिक्कों पर भी नागरी लिपि के शब्द मिलते हैं। आठवीं नौवीं सदी से नागरी लिपि का प्रचलन सारे देश में था। अल-बेरूनी ने अपना ग्रंथ 1030 ईस्वी में नागरी लिपि का ही व्यवहार किया। दूसरी ओर गुप्तों की राजधानी पटना का प्रसिद्ध गुप्त राजा, जिसका व्यक्तिगत नाम देव था, ठीक है, जिसका व्यक्तिगत नाम क्या था? नामदेव था। उसने भी नागरी लिपि का ही प्रयोग किया। देखिए, जो देवनागरी लिपि होता है वो हिंदी में लिखा जाता है। जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, जो मैं आपको ये सारे वर्ड बता रही हूँ, ये सभी कौन सी लिपि है? तो ये सभी आपको देवनागरी लिपि है। ओके, ये सभी देवनागरी लिपि है। तो आप लोग याद रखिएगा कि हिंदी कौन सी लिपि में लिखी जाती है, तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ये सभी एग्जाम में आता है। अगर आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो हमें अच्छा नहीं लगता है। प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिए। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर इसका playlist चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं या चैनल के playlist में जाके भी देख सकते हैं। ओके, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video.